नमस्कार मित्रों आपका बहुत-बहुत स्वागत है विकास एंति शर्मा टुटोरियल में इस टुटोरियल में हम डिफ्रेंट क्वालिटी पेरामेटर्स के लेटेट पढ़ेंगे जो भी हमारे क्वालिटी कंट्रोल क्यूए प्रडक्शन इविनकी फार्मसुटिकल इंडस इन विकास एंति शर्मा टुटोरियल में सो विदर विस्टिंग टाइम अवर टुटेइज टॉपिक दोस्तों जैसे हम कुई टेस्टिंग करते हैं फार्मसुटिक इंडस्ट्री में क्वालिटी कंट्रोल लैंब में तो होता गया है कि जनरली हमें फार्मकॉपी कुछ चैप्टर्स शोते हैं आज हम बात करेंगे यूए स्टेट्स फर्मकॉपिया तो उस आडिशे टेस्टिंग विदिए करेंगे आज इस वीडियो में सो असके पहले हम ये बात करेंगे चलब जब भी कोईए हम यह तेस्टिंग करते हैं किसी के वीजिग उसोous जाभी संधर चाहिए उस मिर्फेर करने के लिए एके संतर की उसे बोलते हम है है वो संधर में आता है 11 उस्क्रेक्म ये명 दीं सेप्टर 11 में आता है दोस्तों से बाद करेंगे सेकेंड अडेनिटिफिकेशन टेस्ट की राइनिटिफिकेशन टेस्ट जो हमारे युएस्पी जनल चैप्टर के वन नैंटी वन चैप्टर में आता है उसके बाद हम डिसक्स करेंगे रेजिड्यू और एगनेशन जो चैप्टर नबर 281 के अंदर आता है दोस्तों उसके बाद रेजिड्यूल सॉल्वेंट्स रेजिड्यूल सॉल्वेंट्स चैप्टर 467 युएस्पी 467 जनल चैप्टर के अंतरगर आता है व्ल्क डनेस्ट्री और टेप्ट आन्यस्ट्री जो हम सर चैप्टरित जरय करते हैं वो मरा आता है सिक्स वानशीच चैप्टर शेपλयू चैप्टर फछेष्ट van before forwarding ourselves around chromatography day-to-day everybody doing the analysis for chromatography it's a separating techniques separating of components separating the pics identify and quantify that's the main principle of chromatography it comes under 621 next water conductivity निकालते हैं पानी की वो कित्यों चाहिए उसका principle क्या है mechanism क्या है उसके limits क्या है वो मारा आएगा 645 के अंतरकत उसका हम जाएंगे disintegration test यह usp general chapter में 701 पे दिया गया हुआ है उसके पाद जो आता है वो dissolution test आता है वो है 711 general usp chapter उसके दोस्तों हाता है loss on drying जो general chapter usp में दिया गया हुआ है 731 में उसके आता है हमारा loss on ignition this is the general chapter 733 next one is mass spectroscopy it comes under usb general chapter 736 last one is melting range and melting temperature it comes under usb general chapter 741 next one is optical rotation optical rotation comes under usb general chapter 781 next one is refractive index it comes under 831 means also you cut this usb general chapter next one is UV UV means ultra visible spectroscopy it comes under 853 usb general chapter next one is uniformity of usage units it comes usb general chapter 905 18 number next one water determination हमारे सेंपल में कुछ पानी की मात्रवाइब जाती है उसको डिटर्माइन करने लिए उसका principle mechanism limits दिये होती है कैसे परफार्म करना है वो usb 921 usb general chapter के अंटर गड़ाता है next one is दोस्तों oil chromatography on chromatography it comes under usb general chapter 1065 and near IR spectroscopy it comes under chapter chapter 119 and tablet जब्यों को टेबलेट बनाते हैं वो कितनी तूटती है कितनी ब्रेक होती है क्या तूटने बाद कितनी ब्रेकेज होड़ी जब प्लान में कोई द्वाई बनती है वो हमारे तक पहुंचने तक जो उसमें यो भी तूटना ब्रेकेज होना उसके लिए टेबलेट प्रेवल्टी उसके वारे में कितनी लिमिट है उसकी क्या मेकैनिजम है प्रिंसिपल क्या है सब इट कमस अंडर 1216 यूसपी जनल चैप्टर 1216 जोस्तों इसे मैं आपको बहुकुल पास्ते दिखाऊंगा अपनोड कर सकते उसको अगर हम अच्छी तरह कोई चीज जानते हैं उसे लर्न करते हैं तो हमें कोई भी डर नी रहेगा means the more we learn or the more we know the less we fear this is USP general chapters USP reference standard it comes under chapter 11 identification test it comes under 191 residual on ignition it comes under USP general chapter 281 residual solvents it comes under 467 USP general chapter bulk dynasty and tap dynasty it comes under 616 chromatography it comes under 621 and in chromatography there are different types of chromatography we will discuss chromatography in the next very soon coming video and the next one is water conductivity water conductivity it comes under USP general chapter 645 next one is disintegration test it comes under 701 dissolution test it comes under 711 USP general chapters also next one is loss on drying it comes under 731 loss on ignition it comes under 733 mass spectroscopy it comes under USP general chapter 736 melting range or temperature it comes under 741 USP general chapter optical rotation 781 USP general chapter 831 UB ultraviolet visible spectroscopy it comes USP general chapter 853 UB ultraviolet visible spectroscopy it comes USP general chapter 853 uniformity of dosage units it comes under 905 USP general chapter 853 water determination it comes under USP general chapter 921 and next one is point chromatography it comes under 1065 near IR means near infrared spectroscopy it comes under USP general chapter 1119 tablet probability it comes under 1216 Dosto this is the main USP important general USP general chapters and I hope you all enjoy the video if you have any query you can message me next video we will discuss on the important topic that is the chromatography what is the principle of chromatography what the mechanism of chromatography which is the type of chromatography what is the principle of chromatography what is the principle of chromatography what is the principle of chromatography basically this is the pharmaceutical industry chromatography is a very big plays a very big role and I hope you enjoy a lot also and learning the more विल नो फिर तो लेस्ट भी फिर मिन्स जितना हम जानेंगे उत्रा हमारे अंदर फिर कम होगा मिन्स जब यहां को इंट्रीव देने जाएंगे अगर हमें नॉलेज पूरी होगी तो हमें जाह एंदर आश्चं में और अगरी मिन्स जाएंगे अटना में चाहुतर भीक घर कि घर सब्सक्राइब में दों त्क और युछ सीखने की कोई मर्ण यहां होती जितना शिखोगे अतना बंड़क और जितना बंड़क अतना सिखोगे allu धन्यवाद हर्मवासि है harder